बुट नौलणीट जो शब्द है पाली के अंदर वो बना है दंत से एक मात्रा पाली में होती है जैसे वेर होता है दो मात्राव वाला, उसको वेर बोलते है ऐसे ये डैते सब्द नहीं है, ये दंत सब्द है दो मातराओं का सब्द पालिका नहीं होता है, इसलिए डैते सब्द पालिका नहीं है दंत का मतलब होता है, जिसने अपनी बुराईयों का दमन कर लिया दंत का मतलब यहां दमन होता है, दात नहीं होता जिसने अपनी ब्राइयों का दमन कर लिया है उसको दंत बोलते हैं इनी लोगों को बाद में जब भासा बदली तो दैत्य के कहने लगे और जब इनके गुण चले गए तो इनको दैत्य का निगेटिव वर्ट है इसी दैत्य से जो सब्द बना जो दैत्य वाल बोलते हैं यानि जिनोंने दमन किया है उनको दैत्य वाल बोलने लगे दैत्य वाल आज भी आप नाम को समझ सकते हैं और एक होता है अदित्य यानि कि जिनोंने दमन नाना किया हो उनको अदित्य बोलते हैं अदित्य का मतलब है जो दमन ना करके आये हो यानि कि जो भिक्कु परमपरा से अलग हो वो अदित्य होगे तो दत्य दैत्य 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 वाल ये सब्द बुलकुल साफ क्लियर है तो दैत्य का मतलब होता है दंत और दंत का मतलब होता है जो अपनी बुराईयों का दमन कर देता है इसलिए देते सब्द बहुत पॉजिटिव सब्द है बहुत अच्छा सब्द है क्योंकि जितने भी भारत के मूलनेवासी लोग और भारत के अच्छे लोग हैं खास और से जो भिक्कु परंपरा में या जो समन परंपरा के अंदर हैं या जो बहुत परंपरा के उनी को द्यत्ते बोलते हैं, सारे बहुत भिक्कु द्यत्ते हैं, और भगवान बुद्ध सबसे बड़े द्यत्ते हैं, धन्यवाद. उन्यवाद.